Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 11। The volume and the curved surface area of a cylinder are 1650 centimeter cube and 660 centimeter square respectively. Find the radius and height of the cylinder. तो देखिए volume दे दिया है और curved surface area दे दिया है cylinder का, ठीक है। जब भी ये दोनों दे दे आपको तो क्या करना चाहिए कि volume में curved Surface Area से डिवाइड कर देना चाहिए, तो आपको radius निकल जाएगा। कैसे निकलेगा आखिर, मतलब मैं कैसे बता रहा हूँ ये समझिए ध्यान से। यहाँ पर पहले जो volume दिया उसको लिख लीजिए, तो गिवन है सब कुछ, सिंस volume दिया हुआ है, volume of the volume of the cylinder equal to हो जाएगा 1650 centimetre cube, right. Okay, तो volume दिया हुआ है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं it implies volume कितना होता है, फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच, ये लिख दीजिए 1650 सेंटीमीटर क्यूब। हम क्या करेंगे, इसको सपोज कर लेंगे कि ये पहला इक्वेशन है, this is the first equation, ठीक है। ओके, अब दिया दूसरा Curved Surface Area दिया हुआ है, तो इसको निकाल लेंगे हम, लिख लेंगे डायरेक्टली यहाँ पर curved surface area, curved surface area of the cylinder, cylinder curved surface area क्या है आपका, यहाँ पर है 660, 660 centimetre square. It implies हमारा जो Curved Surface Area का फॉर्मूला होता है cylinder का क्या होता है, perimeter of the base mean circumference of the base 2 pi r into h, और ये आपका आ जाएगा 660 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब एक बात ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर करेंगे क्या, हम जो है इसको मान लेंगे सेकेंड इक्वेशन और फर्स्ट इक्वेशन में सेकेंड इक्वेशन से डिवाइड कर देंगे। तो आप कहेंगे कि कैसे इक्वेशन को इक्वेशन से डिवाइड करते हैं, तो ध्यान समझिएगा, यदि आपको दिया हुआ है a is equal to B और ये पहला इक्वेशन है और दिया हुआ है c is equal to D, ये है आपका दूसरा इक्वेशन। तो हम क्या करते हैं कि दोनों को हम डिवाइड कर सकते हैं, मीन्स जो लेफ्ट साइड की क्वांटिटी है वह लेफ्ट साइड वाले क्वांटिटी से डिवाइड होगी और ये वाली जो क्वांटिटी है राइट साइड की वो राइट साइड के क्वांटिटी से डिवाइड होगी। मतलब ये है कि पहले वाले इक्वेशन का जो लेफ्ट हैंड की जो क्वांटिटी है वह दूसरे वाले इक्वेशन के लेफ्ट हैंड वाले क्वांटिटी से डिवाइड होगी और जो राइट हैंड वाले के जो पहले इक्वेशन के राइट हैंड वाली क्वांटिटी है वह दूसरे इक्वेशन के राइट हैंड वाली क्वांटिटी से डिवाइड होगी। मतलब कि हम यहाँ जो डिवाइड करेंगे तो हम ऐसा लिख सकते हैं A by C equal to B by D, ठीक है। तो वही काम हम यहाँ भी करेंगे। तो जो हम, हम यहाँ पर लिखेंगे कि डिवाइडिंग, डिवाइडिंग इक्वेशन पूरा लिख लेते हैं, equation equation first by second, ठीक है। डिवाइड करेंगे तो मिलेगा हमें pi r square h divided by, हम इसे करेंगे मतलब कि पाई आर स्क्वायर को डिवाइड करेंगे टू पाई आर एच से, two pi r h is equal to ये वाली जो क्वांटिटी है इसको डिवाइड करेंगे इस वाले से, means one thousand six hundred fifty centimetre cube upon six hundred sixty centimetre square. अब यहाँ पर जो भी ऊपर नीचे कॉमन फैक्टर मिलेगा हम उसको कैंसिल आउट करेंगे। देखिए एच एच कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ से एक आर है और यहाँ पे टू आर है तो are to एक कैंसिल हो जाएगा तो वन बचेगा एक, और पाई की वैल्यू तो पाई से कैंसिल हो जाएगी। ऊपर क्या बचेगा, देखिए ऊपर जो है केवल एक आर बचेगा, तो आर अपान नीचे क्या बचेगा, देखिए तीनों के तीनों कैंसिल आउट हो चुका है, टू बचेगा, इजक्वल टू यहाँ भी कैंसिल आउट करते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। अब यहाँ पर इलेवन से कैंसिल आउट करते हैं तो इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, इलेवन वन जा इलेवन, कितना बचा फाइव बचा फिफ्टी फाइव, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव। अब यहाँ से थ्री से थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, मतलब फाइव अपॉइंट टू बचेगा। और यहाँ से सेंटीमीटर स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, सेंटीमीटर क्यूब में से एक बचेगा बस सेंटीमीटर, मतलब मिल जाएगा आपको फाइव अपान टू सेंटीमीटर। अब यहाँ से देख रहे हैं आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, मतलब कि टू से इधर मल्टीप्लाई करेंगे और इस टू से इधर मल्टीप्लाई करेंगे, मीन्स टू आर हो जाएगा ये, टू आर इक्वल हो जाएगा टू फाइव या टेन। तो यहाँ से आप निकाल लेंगे आर इक्वल टू टू से डिवाइड कर दीजिए टेन अपॉन टू। देखिए सेंटीमीटर सेंटीमीटर रहेगा, ठीक है, सेंटीमीटर में आएगा ये आंसर, ये कटेगा तो मिलेगा आपको फाइव सेंटीमीटर। तो हमारा निकल गया रेडियस, ठीक है। अब लेकिन हाइट कैसे फाइंड करेंगे, तो हाइट फाइंड करने के लिए इस आर की वैल्यू को हम या तो फर्स्ट इक्वेशन में रख दें या फिर सेकंड इक्वेशन में निकाल रख दें, किसी भी एक इक्वेशन में रख देंगे फर्स्ट या सेकंड में, तो आपको जो है हाइट निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे putting putting the value of r in equation second, second वाले में आसान रहेगा, यहाँ पे हो जाएगा टू पाई आर की वैल्यू रख दीजिए, आर की वैल्यू है five centimetre, five into h equal to six hundred sixty centimetre square. अब यहाँ सॉल्व कर लेते हैं, तो यहाँ पर एच बराबर निकालना है, एच बराबर क्या हो जाएगा टू पाई और फाइव को जो है भेज देंगे तो हो जाएगा sixty six zero divided by two pi, pi की वैल्यू रख दीजिए twenty two by seven into ये फाइव भी है, इतना हो जाएगा। और इसको हम सकते हैं सिक्स हंड्रेड सिक्सटी इंटू ये जो सेवन है वो चला जाएगा ऊपर इंटू सेवन अपान नीचे रहेगा two into twenty two into five. अब यहाँ सॉल्व करते हैं। देखिए टू और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, टेन आएगा। टू और फाइव क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा, और टेन से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब कि टू और फाइव कैंसिल होगा जीरो से, और इलेवन टू जा ट्वेंटी टू होता है, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, फिर टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा यहाँ पे, और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, मीन्स फाइनली हमारा आएगा ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, और दिस इज द हाइट। तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि hence, hence height and radius, height and radius of the cylinder are 5 centimeter, uh, sorry, uh, आपका जो है 21 सेंटीमीटर पहले लिखेंगे, 21 centimeter and, uh, 5 centimeter respectively, respectively. Okay, thank you so much for watching, bye.